Hello everyone, welcome to our channel MPboard English Medium So guys, अगर अभी हम MPboard की साइट पे जाते हैं तो आप लोगों के class 10th और 12th के results related कुछ भी update हमें MPboard के website पे देख ले के लिए नहीं मिलती वहीं बच्चों का मेरे पास continuously एक सवाल आता है कि भी हमारा result आखिर कब आएगा इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था उसमें मैंने आप लोगों से कहा था कि 25 तारिक से पहले आप लोगों का result आने की बहुत ज़्यादा संभा होना बनती है तो guys अभी recently कुछ ऐसा मैंने MPboard के Twitter handle पर देखा जिससे कि आप लोगों की date जो है result की वो और ज़्यादा confirm होने के chances होद मिलते है तो क्या है वो update इस वीडियो में आप लोगों को share करने जा रहा हूँ तो please video को end तक दिखिएगा और information पसंद आती तो अपने दोस्तों में भी जरूर से share कीजेगा मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में कहा था कि 25 तक के आपका result आ सकता है तो उसी से related एक और confirmation हमें हाँ पे MPboard की तरफ से मिलता हुआ दिखा रहा है तो क्या है confirmation तो देखो गाई अभी मैं recently MPboard के Twitter handle को चेक कर रहा था तो Twitter handle पे मुझे अपडेट मिली जैसा कि आप देख सकते है अपने स्क्रीन पे Official MPboard के जो Twitter handle है उसने ही tweet किया है कि मद्यप्रदेश के महाविध्याले में 25 माई से प्रविष होगे प्रारम महाविध्याले that means college याने इस update के माद्याम से MPboard ये बताना चाला है कि 25 माई से college के admission start हो जाएगे और एक बच्चा college में कब admission लेता है जब वो 12 को pass कर लेता है that means जब उनके पास result आ जाता है तब ही बच्चा pass क्यालाता है pass होने के बाद ही बच्चा class 12 के आगी कि जो course है जैसे college वगरा उसमें admission लेता है MPboard ऐसा कह रहा है कि 25 माई से college के admission start हो जाएगे बच्चा 12th pass होके ही college में जाता है तो कहिना कि अगर हम अपडेट को अपने result से relate करें तो हम ये सोच सकते है कि 25 से पहले MPboard result को है declare कर देगा तभी बच्चे admission ले पाएगे तो हम अगर इस update की माने तो आप लोगों का 25 से पहले result आने के बहुत जादा chances बनते है ऐसी मेरा assumption है ये मैं अब जस्च रहा हूँ और मुझे update दिखी तो मैं आप लोगों को तक share करना चाहता था आप अपना opinion मुझे comment section में ज़रूर बताएगा कि आप लोगों को भी ऐसा ही लगता है कि 25 से पहले result आजाएगा देखी अगर college की admission स्टार्ट हो रहे है तो MPP के भी बच्चे obviously college में admission लेना चाहेगे तो उनके लिए उसको result लगेगा अगर result होगा तभी बच्चा 12 में 12 के बाद college में admission ले पाएगा तो मुझे तो ऐसा ही लगता है कि 25 से पहले आप लोगों का result डिकलेट कर दिया जाएगा बट अभी तक MPP Board के तरफ से ऐसा कुछ official notice जारी नहीं किया गया है हो सकता है आज या कल में MPP Board कुछ ऐसा notice जारी करें जिसमें आप लोगों के result date वो confirm कर दें मैं तो जल्दी ही चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी आप लोगों का result आ जाए आप अपना opinion comment section में ज़रूर बताईएगा और ये आप लोगों के एक और update में देना चाहता हूँ कि ये आप लोगों के जो college के admission अब 25 तारिक से start हो जाएगे तो ऐसे जो भी course जिसमें आप percentage business पर admission लेना चाहते थे तो MP online का जो portal होता है MP counseling का उसमें आप registration करना पड़ेगा तब ही आप उसमें valid validity प्राप्त कर पाएगे और अपना जो admission हो confirm कर पाएगे इससे लेटे अगर आप information चाहते हैं कि कैसे college के लिए admission के लिए अपन enroll करते हैं तो मैं एक वीडियो आप लोगों क सबीसे नेक्स वीडियो मैं